अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम 9th class की pairing scheme भी देखेंगे और हम Punjab text book से जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बहुत बार पूछे गए हैं पेपर में, आज हम उनके निशान भी लगाएंगे। Pairing scheme मैंने पहले भी आपको बता दी है, आज हम जल्दी सी देख लेंगे क्योंकि इसके साथ ही हमने क्या करना है, जो चैप्टर इम्पोर्टेंट है उनके हमने निशान लगाने हैं, उनके शॉर्ट के भी और लॉन्ग के भी। बट यह है कि islamiat तो आप कंप्लीट भी कर लें तब भी सही है, बट ये भी पता होना चाहिए किस चैप्टर से कौन से क्वेश्चंस आ रही हैं। अब ये देखें, जो सवाल नंबर वन होता है आपके पास, उसमें आपके पास मरूज़ी ही होती है और उसमें एम सी क्यूज़ कितने होते हैं आपके पास टेन होते हैं। सवाल नंबर दो में, अब सवाल नंबर दो में आपसे क्या पूछे जाते हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सवाल नंबर तीन में भी आपसे शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब जो शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे सबक में से होंगे और नाइन मुख्तसर सवालों में से आपने छः करने होंगे, टोटल इसके ट्वेल्व मार्क्स होंगे। इसमें से भी आपने क्या करना होगा, छः करने होंगे और आपको ट्वेल्व मार्क्स मिलेंगे। नेक्स्ट आ जाता है लॉन्ग। अब आपके पास आ जाते हैं सवाल नंबर चार, पाँच, छः, ये आ जाते हैं लॉन्ग के आपके पास। अब ये जो आपके पास चैप्टर में दिया हुआ होता है Punjab text book का, उसमें से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये आपको एक तो ये है कि जैसे चैप्टर नंबर सिक्स है आपके पास, उसमें शख्सियात है, उसमें से एक पे नोट लिखनी होगी, कोई भी आपको शख्सियात दी गई होगी, दो पर आपने तफसीली नोट लिखनी होगी। ये देखें इसके ऊपर। नेक्स्ट है सवाल नंबर पाँच। सवाल नंबर पाँच में से आपको कोई भी हदीस दी जाएगी, उसको आपने उसका तर्जुमा लिखना होगा और ये तीन नंबर की होगी। और सवाल नंबर छः में, सवाल नंबर छः में आपसे क्या कह रहा है कि जो भी आपके चैप्टर होते होंगे उनको आपको टॉपिक दिया जाएगा, उसके ऊपर आपने नोट लिखनी होगी। अभी हम बुक में से भी देखते हैं जो आपके पास चैप्टर्स बनते हैं उनमें से शॉर्ट, लॉन्ग और एम सी क्यूज़ वगैरह का निशान लगाते हैं, जो जस्ट जो फाइव ईयर पेपर में बहुत बार पूछे गए हैं उन्हीं पे ही हम निशान लगाएंगे। अब हम Punjab text book में से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके निशान लगाते हैं islamiat के 9th class के, जो कि एग्ज़ाम्स के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, फाइव ईयर में जो बहुत बार पूछे गए। अभी आपके पास ये चैप्टर्स के नेम मेंशन किया हुआ है। अभी जो मैंने आपको pairing scheme में बताया था, pairing scheme में ये था कि आपसे एक तो पहले क्या पूछा जाएगा, एक हदीस दी जाएगी, उसको आपने तर्जुमा लिखना होगा, वो जस्ट तीन नंबर की होगी, ठीक है, वो इस पहले वाले चैप्टर में से आ सकती है हदीस वो। अब जो दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, इनमें से किसी पर भी वो कह सकता है कि नोट लिखें, ठीक है, अकीदा, अकीदा तौहीद से क्या मुराद है, या अकीदा रिसालत से, या नमाज पे, रोज़े पे, ये किसी से भी इन पे नोट लिखने को आपको बोल सकता है। बट जो उन्होंने मेंशन किया हुआ था कि ये लाजमी पूछा जाएगा, वो chapter number six, chapter number six में से बोला हुआ था कि दो कोई भी मीन्स दो कोई भी शख्सियात के बारे में पूछा जाएगा, उनके ऊपर आपने नोट लिखनी होगी और ये इम्पोर्टेंट है, इसमें से आपको आठ नंबर का पेपर दिया जाएगा, ठीक है।
ऊपर वालों में से भी आठ आठ नंबर का आएगा, बट ये शख्सियात जिनमें आपको वो नोट का बोल रहा है, इनमें से आपको आठ नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब जैसे फ़र्स्ट आ जाता है, फ़र्स्ट इसमें से एक बार आप रीडिंग भी कर लें तो इसमें से बहुत सारे एम सी क्यूज़ भी बन जाते हैं। जैसे कि इकरा का इकरा का मायने क्या होता है, ये एक एम सी क्यूज़ बन सकता है। कुरान मजीद कितने अरसे में नासिल हुआ, ये अगर एक फ़र्स्ट टाइम आप ये करें कि साथ साथ फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री और बुक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करते रहें और साथ इसको एक बार रिवाइज़ कर लें, ये आपको फ्री में नंबर देने वाली, क्योंकि islamiat हो गई, पाक स्टडी हो गई, ये बेसिक से सब्जेक्ट है, एक बार रीड करने से अच्छा ये फ़र्स्ट चैप्टर कंप्लीट बन सकता है। एक ही इस पे कि कुरान मजीद को इसका हम तफसीली सवाल देखते हैं। ये देखें, अहद सहाबा कराम में जमा तदवीन कुरान मजीद के हवाले से लिखें। ये देखिए सिर्फ एक ही लॉन्ग बन सकता है कि कुरान मजीद को जमा किसके दौर में किया गया था, ठीक है। ये पूरे का पूरा चैप्टर आपको करना होगा। बाकी के ये इसके एम सी क्यूज़, एम सी क्यूज़ भी आपने क्या कर लेने हैं, इसको अच्छे से कर लेने हैं। हदीस वाला चैप्टर आ गया, हदीस वाले चैप्टर को भी अभी जो हदीसें ये है ना, ये वाली, ये आपको तीन नंबर की आएगी, ठीक है। इनको आपने क्या कर लेना है, अच्छे से याद कर लेना है। ये तीन नंबर की ये हदीस, मुंतखब हदीस ये रही, ये हदीस मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अब इधर से आपको जो अल्लाह ताला के नेम है, इधर से एम सी क्यूज़ बन सकते हैं, ठीक है। शख्सियात है जो उस पर आपको नोट, अभी ये आ गया चैप्टर, इधर से आपसे पूछा जा सकता है कि अकीदा तौहीद की अहमियत बयान करें, ठीक है। तो आपने इसका तर्जमा भी लिखना होगा और पूरे इसकी पूरा कंप्लीट इस पर क्या करनी होगी, नोट लिखनी होगी, कंप्लीट नोट लिखनी होगी। और ये भी पूछा जा सकता है शिर्क और इसकी अकसाम, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, और ख़ास तौर पे एक चीज़ आप लाजमी करें, अभी थोड़ा सा टाइम है आपके पास, जो इनके एम सी क्यूज़ हैं Punjab text book के, उनको आप लोग अच्छे से कर लें। Punjab text book के एम सी क्यूज़ को बहुत बार एक जो उनके एक्सरसाइज में मेंशन एम सी क्यूज़ हैं उनको अच्छे से कर लें। अकीदा रिसालत वाला चैप्टर ईजी है, ये दोनों तौहीद वाला और अकीदा रिसालत वाला एक बार रीड करने से आ जाएगा। बट जो इनकी आयात हैं उनको सेम टू सेम आप याद करें, आयात का तर्जुमा है सेम टू सेम याद करें, वो ऊपर नीचे नहीं हो। नेक्स्ट ये ये वाले चैप्टर आपने एक बार रीड कर लेने, इन पे कंप्लीट पे आपसे नोट पूछी जा सकती है। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात पे भी आपसे सेपरेट सेपरेट एक पूछा जा सकता है या नोट लिखें। ये देखें चैप्टर भी मेंशन अलग अलग हैं और ये आपसे नोट और इनके ये एम सी क्यूज़ हैं, ये एम सी क्यूज़ कर लेने। नेक्स्ट जो शख्सियात वाला चैप्टर है हम उसको देखते हैं, उनमें से कौन सा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो उधर से आपने क्या कर लेना है, सिर्फ वो एक ही दो चैप्टर कर लेने हैं अच्छे से। ये गज़वात, गज़वात में से भी एक कोई भी पूछा जा सकता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है चैप्टर ना पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से।
शख्सियात वाला चैप्टर किधर है? सिक्स, चैप्टर नंबर सिक्स है, सिक्स से स्टार्ट होते हैं, उनमें पूछे हुए हैं। तो फिर उधर से ही क्या यह हदीसें भी जैसे हैं, इनमें से तो आपको पहले बता दिए तीन नंबर की हदीस आएगी, बाकी के आठ आठ नंबर के क्वेश्चन आएंगे और वो आपको भी बता दिए वो किधर किधर से आएंगे, ठीक है। तो आपने उसी के ही मुताबिक क्या कर लेनी है, अपनी तैयारी कर लेनी है। तौहीद और रिसालत पे नोट पूछा जा सकता है, रोज़े पे, हज पे, ज़कात पे, इन पे नोट पूछी जा सकती है, ठीक है। इनको तो आपने क्या कर लेना, अच्छे से तैयार कर लेना है। जैसे हसद हसद से क्या मुराद है, ये पूछी जा सकती है शॉर्ट क्वेश्चंस में। हसद के बारे में कुरान और सुन्नत की तालीमात पर रोशनी डालें, देखिए ये एक लॉन्ग बन सकता है। आप अगर मुझे कमेंट्स में मेंशन करें कि अब आपको अगर इनके फाइव ईयर पेपर भी चाहिए हो तो वो भी मैं अपलोड कर दूंगी, बट ये है कि पहले आप मुझे बताएं, अगर आपको चाहिए होंगे तो ही मैं अपलोड करूंगी अपने चैनल पे। आ, ये हमसायों के हकूक़, ये भी पूछा जा सकता है। हाँ, अब इधर से अब इधर से ये शख्सियात वाला चैप्टर स्टार्ट हो गया। अब इसमें क्या करना है, पहले वाले अगर आप एक बार रीड भी कर लेंगे तो आपको वो चीज़ें आ जाएंगी, उनमें इतनी मुश्किलात नहीं हैं। बट ये जो शख्सियात वाली है, इनकी डेट ऑफ बर्थ, इनके कारनामे, इनके जो भी इवेंट्स हुए थे मेन मेन, उनको आपने अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। हज़रत इमाम जाफ़िर, अब हज़रत इमाम जाफ़िर के बारे में अगर आपको नहीं पता होगा तो आप कैसे लिखेंगे? आप कहते हैं कि islamiat याद करने वाली नहीं है, जो जिनके जो टॉप करते हैं वो islamiat को भी याद करते हैं। तो आपने islamiat भी याद करनी है, पाक स्टडी भी याद करनी है, उर्दू भी याद करनी है, तभी नंबर ज़्यादा आते हैं। जो मिडल में रहता है बच्चा वो islamiat पाक स्टडी को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देता। जबकि अब आप मुझे ये बताएं, अगर आपको हज़रत जाफ़िर के बारे में पता ही नहीं होगा तो आप कैसे लिखेंगे, ठीक है। रिसालत के बारे में लिख लेंगे, तौहीद के बारे में भी लिख लेंगे, कुछ ना कुछ उनकी हदीस और तर्जमे आपको फिर भी याद करने पड़ेंगे। बट जब आपको किसी सहाबा के बारे में पता ही नहीं होगा या किसी शख्स के बारे में पता ही नहीं होगा तो आप कैसे लिखेंगे। तो इन चैप्टर्स को आपने अच्छे से करना है। जब भी मैं इन पे फोकस कर रही हूँ, देखें एक एक पेज के चैप्टर हैं और इनको क्या करना है, आपने अच्छे से करना है। इमाम जाफ़िर के बारे में आपको अब सारा कुछ पता होना चाहिए। अबू मूसा, अब अबू मूसा कौन है, आप मुझे ये बताएं। अगर आपको पता है शख्स को, वो मुझे कमेंट्स करके बताएं कि हाँ मुझे ये चैप्टर आता है और मुझे पता है। बाकी का फिर भी इजी होता है, ठीक है, आदाब के बारे में भी लिख सकता है इंसान सब चीज़ों के, पर ये जब आपको एक चीज़ के बारे में पता ही नहीं होगा कि अबू मूसा कौन है, क्या करते हैं, कब पैदा हुए, किस डेट को फौत हुए, तो नहीं, किस शहर में पैदा हुए, तो इनको आपने अच्छे से रीड करना है इन चैप्टर्स ने।
ये सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर, ये भी देखें, ये चार से पांच चैप्टर बनते हैं और इनको आपने अच्छे से याद करना है, फुल टाइम दे के इनको, ताकि आपके इधर से कंप्लीट कंप्लीट नंबर आएँ। ठीक है, इन चैप्टर्स की एम सी क्यूज़ और इन चैप्टर को इसकी फोकस करना है डेट ऑफ बर्थ पे। ठीक है, और दूसरा क्या करना है, और इनके मेन जो उन्होंने काम किए थे, इनके मौज़ूआत, इनके ये, फिर आपको इधर से नंबर नहीं कटेंगे। इनकी फिर हेडिंग दे दे के कोटेशन लिख लिख के फिर आपने इनको कंप्लीट करना है। जो जिस्मानी वर्जिश वाला तो ये फिर भी इसी रहता चैप्टर, इसको फिर भी इंसान कवर कर लेता है। ठीक है, मैंने अभी आपको बता दिया आपने फोकस किन चीज़ों पे करना है। जो शख्सियात वाले चैप्टर हैं हज़रत मूसा ये वाले, तो इनको आपने ज़्यादा टाइम दे के ज़्यादा अच्छे से कवर करना है।